तो चारपाई की शुरुआत किस प्रकार से की जाती है, इस वीडियो के अंदर आपको मैं पूर्ण जानकारी दे दूंगा ताकि आपको दूसरा वीडियो देखना ना पड़े। तो इसमें टोटल सत्तासी रस्सी है, ताने के अंदर टोटल यहाँ से यहाँ तक लेके सत्तासी रस्सी है। तो बीच में से हमने जो सेंटर है वो निकाल दिया, तो दोनों साइड में तैंतालीस यानी तियालीस तियालीस रस्सी बची है, तैंतालीस फोर्टी रस्सी दोनों साइड में है। अब हम इसके अंदर से दूसरा सेंटर निकालेंगे इसके बीच में से। तो ये सेंटर निकाला तो इसके दोनों साइड में अब इक्कीस, इक्कीस इक्कीस रस्सी रही है। तो टोटल इसमें तुमने तीन सेंटर निकाले हैं, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तीन सेंटर निकालने के बाद में इस तीनों सेंटर के बीच में इक्कीस इक्कीस रस्सी का गैप है। सेंटर को हम साथ में नहीं गिनेंगे, उसके अलावा इक्कीस इक्कीस रस्सी का गैप है। अब हम इसको किस प्रकार से बनाएंगे इस वीडियो के अंदर आपको पूरी जानकारी मिलेगी, आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप वीडियो को लाइक कर लें। तो यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर ये जो सेंटर है इस एक रस्सी को नीचे दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। अब यहाँ पे वापस तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर ये जो मेन सेंटर है बीच का, इस एक रस्सी को दबाएंगे। अब वापस तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर ये जो सेंटर है इस एक रस्सी को दबाएंगे। अब वापस तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर लास्ट की तीन रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इसमें हमने ज़्यादा कुछ नहीं किया है, तीन रस्सी उठाई है और तीन रस्सी दबाई है, केवल जो सेंटर थे उस एक रस्सी को दबाया है। तो ये सबसे सिंपल चारपाई है और इस डिज़ाइन के बारे में बहुत लोगों ने कमेंट किया है, तब जाके मैंने ये डिज़ाइन वापस बनाई है और इसके बारे में पूर्ण जानकारी इसी वीडियो में दे दूंगा। तो आप ये वीडियो पूरा देख लें, आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब ये, ये जो गुंडी है इसको लगाने के बाद में इस रस्सी को हम दूसरी साइड में खींच लेंगे। फिर ये जो इस साइड की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे, इस तरीके से, इस तरीके से इस गुंडी को लगा लेंगे। तो ये गुंडी लगा रहा हूँ, तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस प्रकार के और वीडियो आपको मिलते रहे और आप चारपाई सीख सकें। अगर कोई नया बंदा चारपाई सीखना चाहता है तो भी आप इस वीडियो की सहायता से वो चारपाई बनाना सीख सकते हैं। कोई भी चारपाई आप एक इस वीडियो की सहायता से सीखना, सीखना चाहते हैं तो सीख सकते हैं। ये वीडियो पूरा ज़रूर देख लीजिएगा।
अब शुरुआत से वापस हम क्या करेंगे, दो रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे सेंटर में वापस तीन रस्सी दबाएंगे और फिर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर आगे से तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे सेंटर में, सेंटर से हम पांच रस्सी उठाएंगे, इस बात का ध्यान रखना है। फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से। फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर ती-, तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से। फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर लास्ट की दो रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस जंजीर को लगाने का जो तरीका है वो आप देख लीजिए, इसमें आपको समझ में आ जाएगा। इस प्रकार से रस्सी को इस पहले वाली जो आपने गुंडी लगाई है इसके बीच में से निकालना है और इसके बीच में से निकालने के बाद में इसको हम टाइट कर लेंगे इस प्रकार से, दोनों के बीच में से इसको डाल के टाइट कर लेंगे और फिर ये जो रस्सी है इसको हम दूसरी साइड में खींच लेंगे इस प्रकार से। फिर इस साइड की ये जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पूरी जानकारी दे दूंगा, तो आप इस वीडियो को स्किप ना करें और एक बार पूरा ज़रूर देखें ताकि आपको समझ में आ जाए और आपको और कोई सवाल न रहे। और फिर भी अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अब हम इस रस्सी को पास में चिपका लेंगे इस प्रकार से। फिर अब शुरुआत से क्या करेंगे, एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब इस सेंटर पे हम क्या करेंगे, पांच रस्सी दबाएंगे इस प्रकार से, फिर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर अब इस जो सेंटर था यहाँ पे तीन रस्सी उठाएंगे, ये तीन रस्सी, तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे सेंटर पे पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे इस प्रकार से।
फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और लास्ट की एक रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको हम लगा लेंगे। तो इस वीडियो के अंदर आपको मैं धीरे से समझा रहा हूँ। काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं कि आप धीरे से बताइए, स्लो मोशन में बताएं, तो मैं काफ़ी धीरे इसमें बता रहा हूँ, जल्दी नहीं बोल रहा हूँ, कोई जल्दबाजी नहीं कर रहा हूँ। तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा ताकि आपको अच्छी तरह से चारपाई बनाना सीख सकें। तो इस प्रकार से दूसरी वाली जो गुंडी है इसको भी लगा लेंगे। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं आपसे इतना ही प्यार मांगूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे, फिर शुरुआत से तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर सेंटर में तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर सेंटर से एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, वापस यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर सेंटर से एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट की जो तीन रस्सी है इसको दबाकर ये जो गुंडी है, हमारी जो जंजीर की जो गुंडी है, इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद भी हम इसको टाइट कर लेंगे और अब इस रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में अब हम इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब शुरुआत से तीन रस-, दो रस्सी दबाएंगे, सॉरी दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। सेंटर में क्या करेंगे, पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट की दो रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम लगा लेंगे।
इस कुंडी को लगाने के बाद में इस रस्सी को टाइट करके दूसरी साइड में खींच लेंगे, फिर दूसरी साइड में ये गुंडी है इसको लगा लेंगे। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, तीन रस्सी उठा रहे हैं और तीन रस्सी दबा रहे हैं, केवल सेंटर को छोड़ के। सेंटर पे हमको ध्यान रखना है, बाकी तीन रस्सी उठाना है और तीन रस्सी दबाना है। अब यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, वापस यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर सेंटर से पांच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट की एक रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे इस प्रकार से। फिर इसको टाइट करके दूसरी साइड में रस्सी को खींच लेंगे और दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में अब हम इस रस्सी को टाइट कर लेंगे इस प्रकार से और रस्सी को पास में भी चिपका लेंगे। अब शुरुआत से तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, सेंटर में एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट में ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। अब रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब शुरुआत से क्या करेंगे, दो रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे सेंटर से, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे और ये जो गुंडी है इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में इसको टाइट करके रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और फिर ये जो दूसरी साइड की जो कुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में इसको भी हम टाइट कर लेंगे इस प्रकार से। और टाइट करने के बाद में अब इस रस्सी को शुरुआत से एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर सेंटर में पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और लास्ट में एक रस्सी उठाकर ये जो कुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और दूसरी साइड की जो कुंडी है उसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। अब रस्सी को पास में चिपका कर आगे की रस्सी चलाएंगे। शुरुआत में क्या करेंगे, तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर ये जो कुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे, फिर दूसरी साइड की जो कुंडी है इसको भी लगा लेंगे और अब इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब शुरुआत से दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट में दो रस्सी दबाकर जो कुंडी है इसको लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद टाइट कर लेंगे और फिर रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो कुंडी है इसको लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद इसको भी टाइट कर लेंगे और अब रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से।
अब क्या करेंगे, शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे, फिर दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर दो रस्सी दबाकर तीन दो रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे, फिर दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे दो रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर जो गुंडी है इसको लगा लेंगे, फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी लगा लेंगे और रस्सी को पास में चिपका देंगे इस प्रकार से। अब शुरुआत से तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर यहाँ पे एक रस्सी दबाएंगे सेंटर में, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे सेंटर में, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे सेंटर में, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। अब इस रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है वो भी लगा लेंगे इस प्रकार से। इसको लगाने के बाद में रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से, फिर आगे की रस्सी जलाएंगे। शुरुआत में दो रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे चार रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाएंगे, फिर यहाँ पे चार रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे चार रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाएंगे, पांच रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाएंगे, फिर चार रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर दो रस्सी उठाकर जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में रस्सी को टाइट करके रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी इसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। अब रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से और आगे की रस्सी चलाएंगे। शुरुआत में एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और लास्ट की एक रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे।
इसको लगाने के बाद में इसको टाइट कर लेंगे और फिर दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। अब इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से, फिर आगे की रस्सी चलाएंगे। अब शुरुआत से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर छः रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर छः रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर छः रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर छः रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद इसको टाइट कर लेंगे और अब इस रस्सी को दूसरी साइड की गुंडी इसको भी लगा के टाइट कर लेंगे, फिर रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से, फिर आगे की रस्सी चलाएंगे। अब शुरुआत से दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पाँच तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर लास्ट की दो रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इसको टाइट कर लेंगे, फिर रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है वो भी लगा लेंगे, फिर रस्सी को पास में चिपकाएंगे। अब शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे नौ रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे छः रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे नौ रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे एक रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। ये गुंडी लगाने के बाद रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है वो भी लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में रस्सी को पास में चिपकाएंगे। अब शुरुआत से तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी छः रस्सी दबाएंगे, एक रस्सी उठाकर सात रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर छः रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर छः रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर सात रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर छः रस्सी दबाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे। इस गुंडी को लगाने के बाद में टाइट कर लेंगे और फिर रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड जो गुंडी है उसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। अब रस्सी को पास में चिपकाएंगे और आगे वाली जो रस्सी चलाएं उस पर ध्यान रखना, हम चारपाई को वापस घुमा रहे हैं। अब शुरुआत में एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाई, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई, फिर पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई, फिर छः रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाई, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाई, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई, फिर पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई, यहाँ पे छः रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाई, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाई, लास्ट में एक रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लिया। इसको लगाने के बाद में इसको टाइट कर लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इसको टाइट कर लिया और अब इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब क्या करेंगे, शुरुआत में दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर छः रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से। अब क्या करेंगे, तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर सेंटर में पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर लास्ट की दो रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे इस प्रकार से। इसको लगाने के बाद में रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी इस प्रकार से लगाएंगे। इसको लगाने के बाद में इसको टाइट कर लेंगे और रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब बीच में जो डिजाइन है वो भी शुरू करेंगे साथ में, तो एक दो तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे छह रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे छह रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे। उसके बाद यहाँ पे छह रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, फिर छह रस्सी दबाकर आगे से पांच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट की तीन रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इसको टाइट करके रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी इस प्रकार से लगाएंगे। इसको लगाने के बाद में इसको भी टाइट कर लेंगे और अब इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से।
अब शुरुआत से एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। अब यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, छह रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, एक रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर ये जो गुंडी इसको लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद इसको टाइट करके रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इस रस्सी को हम पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। पास में चिपकाने के बाद में अब आगे की रस्सी चलाएंगे। शुरुआत में दो रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। अब यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। अब सेंटर में पांच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट में तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगाकर इसको टाइट कर लेंगे। फिर इस रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इसको भी टाइट करके रस्सी को पास में चिपकाएंगे, फिर आगे की रस्सी चलाएंगे। शुरुआत में तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे। अब यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर चार रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर लास्ट की तीन रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद रस्सी को दूसरी साइड में खींच लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी इस प्रकार के लगा के इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे, एक रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर सेंटर में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे भी फिर एक रस्सी दबाकर आठ रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर लास्ट की एक रस्सी दबाकर ये जो गुंडी इसको इस प्रकार से लगाकर दूसरी साइड की जो गुंडी इसको भी लगाकर ये जो रस्सी है इसको पास में चिपकाएंगे।
अब शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पाँच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पाँच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पाँच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पाँच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पाँच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर लास्ट की दो रस्सी दबाकर ये जो गुंडी इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इसको टाइट कर लेंगे और इसको टाइट करने के बाद में ये जो रस्सी है इसको पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। फिर आगे एक रस्सी चलाएंगे। अब शुरुआत से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, लास्ट की तीन रस्सी दबाकर ये जो गुंडी इसको लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की गुंडी लगा लेंगे। अब रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। इसको पास में चिपकाने के बाद में इसको टाइट कर लेंगे। अब शुरुआत से एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर दो रस्सी उठाकर पाँच सात रस्सी दबाएंगे, फिर दो रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, एक रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पाँच रस्सी दबाकर सात रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर ये जो गुंडी है इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद रस्सी को दूसरे साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है वो भी लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से, फिर आगे की रस्सी चलाएंगे। अब शुरुआत से तीन दो रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर पाँच सात रस्सी आठ नौ रस्सी उठाकर, हाँ नौ रस्सी उठाकर, ये नौ रस्सी है, इसको उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर दो रस्सी उठाकर दो रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर दो रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर नौ रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाकर ये जो गुंडी इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में दूसरी साइड में रस्सी को खींच लेंगे और दूसरी साइड में खींचने के बाद में दूसरी साइड की जो गुंडी इसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। अब इसको लगाने के बाद में रस्सी को पास में चिपकाएंगे फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर सात रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर एक रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर सात रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे और रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से, फिर आगे की जो रस्सी है वो चलाएंगे। अब शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, फिर चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी चार रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और एक रस्सी दबाकर जो गुंडी इसको लगा लेंगे। फिर रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। अब रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से और फिर आगे की जो डिजाइन है उसको बनाएंगे। अब शुरुआत से दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, लास्ट की दो रस्सी दबाकर जो गुंडी इसको लगा लेंगे इस प्रकार से। इस कुंडी को लगाने के बाद में दूसरी साइड में रस्सी खींचकर दूसरी साइड की जो कुंडी उसको भी लगा लेंगे और अब इस रस्सी को पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब शुरुआत से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे इस प्रकार से, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर छह रस्सी उठाएंगे, छह रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर छह रस्सी दबाकर छह रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है उसको लगा लेंगे। फिर रस्सी को दूसरे साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है वो लगा लेंगे और इसको लगाने के बाद में ये जो रस्सी है इसको भी पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। अब लास्ट रस्सी चलाकर बता देते हैं। शुरुआत में एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर नौ रस्सी पांच रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, फिर एक रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे और लास्ट की एक रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको लगा लेंगे।
तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको हम टाइट कर लेंगे इस प्रकार से, और टाइट करने के बाद में इस रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर ये जो दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। और इसको लगाने के बाद में इसको भी टाइट कर लेंगे और टाइट करने के बाद में अब इस रस्सी को हम पास में चिपका लेंगे इस प्रकार से। तो फाइनली ये हमारी जो डिज़ाइन है वो हमने बनाकर बता दी है। तो आप देख सकते हैं ये जो फूल है इस प्रकार से बना दिया है यहाँ पे, और ये भी फूल है इस प्रकार से हमने बना दिया है। तो अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद, जय हिंद।